So hello guys, very welcome. This is Arsh Shahbaz and very welcome to my YouTube channel. So here we are topic which is rbi। ठीक है, तो rbi क्या है सबको पता है। rbi एक सरकार की केंद्रीय बैंक के रूप में कार्य करने वाली संस्था है। rbi का काम जो है वो बैंकों को रेगुलेट करना, बैंकों को नियम और कानून से अवगत कराना, सरकार के सलाह रूप में कार्य करना और सरकार का बैंकर के रूप में भी कार्य करना, ये इसका कार्य है rbi का। सो ये इस rbi का एक बहुत ही वृहद, बहुत ही बड़ा क्या है, एक संस्था है, ठीक है ना, जिसका कार्य क्षेत्र बहुत ज़्यादा विस्तारित है। ठीक है, तो हम लोग जानेंगे कि repo rate और inflation. देखो यहाँ पे एक छोटा सा चीज़ को हम लोग समझ लेते हैं हेडलाइन से। Inflation क्या है? Inflation अर्थव्यवस्था के लिए एक बीमारी है। क्या है? एक बीमारी है, एक ऐसी बीमारी जिसका होना अनिवार्य है। जैसे कि मानव शरीर में डायबिटीज़ का होना, अगर वो निरंतर रहा, अगर वो स्थिर रहा तो ठीक है, नहीं तो क्या होता है उसके बाद अगर डायबिटीज़ बढ़ जाता है तो उसके बाद हम लोग देखते हैं कि कमज़ोरी, खून का बनना कम और ये सारी समस्या आपको देखना पड़ता है। ठीक है, तो जब समस्या आ जाता है तो हम लोग उसका निवारण करेंगे, उसको हम लोग समाधान करेंगे। तो उस समाधान को निपटने के लिए हम लोग rbi repo rate tool का इस्तेमाल करते हैं। repo rate क्या है? एक टूल्स है, एक यंत्र है जिसके वजह से हम लोग inflation को कम कर सकते हैं। हम लोग समझेंगे इन तीनों को बहुत ही अच्छे तरीके से ब्रीफली। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि why we have to study economics, हमें क्यों पढ़ना चाहिए, why we have to study about economy. Okay, so सबसे पहले understand the past and future and the current model. हम लोग को समझना चाहिए कि जो पहले लाइक भारत को अगर हम देखें, भारत की अर्थव्यवस्था के बारे में बात करें तो 1956 में जब पहला औद्योगिक नीति का निर्माण किया गया था, ठीक है ना, 1956 में, तो 1956 से 1991 तक जो एक नीति का क्रम रहा वो एक अलग रहा। और 1991 के बाद से जब एक नीति का निर्माण हुआ, जब ग्लोबलाइजेशन प्रारंभ हुआ, जब ओपन इकोनॉमी भारत बन गया, तो उसमें क्या चेंजेस आए, क्या चीज़ देखने के लिए मिला, तो ये सारे चीज़ हमें इकोनॉमी के अंदर देखने के लिए मिलता है, ठीक है ना। उसके बाद गवर्नमेंट के जो क्या है, जो मॉडल्स हैं, जो बिजनेस है, जो इंडिविजुअल्स पार्टनर्स हैं विद the government, सो उन सब के बारे में जानने के लिए हमें मिलता है इकोनॉमी में। सो इकोनॉमी हमें वैसे भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और एक चीज़ लाइक ये आप लोग के लिए एक ऑफर है, is this the online webinar, और online webinar which is conduct Arsh Shahbaz, which is मैं Arsh Shahbaz, ठीक है, जहाँ पर आप लोग को ना complete history 1 to 1 like in the WhatsApp और जूम एप्लीकेशंस। ओके, सो हम लोग जूम पर या फिर व्हाट्सएप पे ऑनलाइन आपको मैं पूरा कंप्लीट हिस्ट्री के बारे में बताऊंगा, ठीक है ना। उसके लिए लाइक अगर मैं आपको ये फ्री में बताने की कोशिश करूं तो आप हो सकता है कंसंट्रेट ना करें, ठीक है। मैं आपको बताऊं और आप बोले अरे कुछ भी यार। सो इसलिए मैंने इसका जो is not a charge, it's just for the concentrations. मैंने आपको 11 रुपये में ये पूरा कंप्लीट हिस्ट्री लाइक 3 आवर्स का 1-to-1 session करूंगा। 1-to-1 like देखो, संडे को मेरा छुट्टी है, संडे मैं फ्री रहूँगा, तो इनमें से जो भी इंटरेस्टेड होगा, ठीक है ना, उसके लिए मैं क्या करूँगा कि एक सेपरेट विंडो क्रिएट करूँगा जूम एप्लीकेशन पे, और वहाँ पे मैं लोग को इनवाइट करूँगा जो हिस्ट्री को, कंप्लीट हिस्ट्री का रोड मैप चाहते हैं और उसके बाद उसको एज अ कॉम्पिटिटर यूज़ करना चाहते हैं, तो वो आपको मिलने वाला है यहाँ पर। सो ऑफ कोर्स अगर आप लोग इंटरेस्टेड होंगे तो मेरा जो मेल आईडी है, यहाँ पर मेरा मेल आईडी है, इस पर आप मेल कर सकते हैं। And of course you can comment also, and I will give you the link of Telegram, you can go and join me there. Okay, so this is the things which is for complete history course. Okay, it's just 11 rupees. Okay, you can just for pay 11 rupees and you can come to my Zoom applications. Okay, so here is this for the RBI news. RBI hike मतलब increase the repo rate, ठीक है, is like 5.9. Okay, and और भी देख लें यहाँ पे RBI policy, here is the how a repo rate hike can affect your finance. यहाँ पे कह रहा है कि RBI को कैसे मतलब repo rate हमारे अर्थव्यवस्था में इम्पैक्ट करेगा, ठीक है। सो दूसरा देख लेते हैं, यहाँ पे RBI को एक्सप्लेन किया गया है। RBI एक संवैधानिक संस्था है, ठीक है ना, जिसका प्रारंभ 1934 में हुआ था, ठीक है, और इसको केंद्र के रूप में काम करने की मान्यता 1934 के अधिनियम के तहत प्राप्त हुआ। उसके बाद इसके कार्य क्षेत्र को बढ़ाया गया, ठीक है ना। क्या हुआ, इसके कार्य क्षेत्र को बढ़ाया गया। कैसे? जैसे कि भारत में उस समय बहुत सारी बैंकें थी और सब अपने मन से जो मन चाहे वो कर रही थी। जैसे कि साहूकार करते हैं, साहूकार का काम आप बेसिकली जानते हैं कि क्या होता है, वो अपने मन से ब्याज दर को तय करते हैं और ब्याज देते हैं। लेकिन इसी को नियंत्रित करने के लिए RBI का गठन किया गया और उससे पावर दिया गया 1949 का पावर, ठीक है, 1949 का पावर, किसका पावर, 1949 का, जिसमें क्या हुआ कि जितनी भी व्यावसायिक और सार्वजनिक बैंक है उन पर RBI का प्रत्यक्ष रूप से नियंत्रण रहेगा। यानी अगर वो चाहे तो उसके लाइसेंस को रद्द कर दे और अगर वो चाहे तो उसे लाइसेंस दे दिया जाए। RBI का काम ये सौंप दिया गया। और भी बहुत सारे काम जैसे कि भारत की अर्थव्यवस्था में स्थिरता बना रहे और फॉरेन रिजर्व स्टॉक रहे, ये सारी चीज़ें RBI के द्वारा RBI को सौंप दिया गया, ठीक है। तो ये RBI का कार्य हो गया। अब हम लोग बात करते हैं inflation पे। Inflation इसको हम लोग हिंदी में कहते हैं मुद्रा स्फीति, ठीक है ना। Inflation it means मुद्रा स्फीति। भारत में वर्तमान में जो मुद्रा की दरें हैं वो 5.1 है, ठीक है। हम लोग चाहते क्या है कि inflation कैसा हो। सबसे पहले inflation को समझ लेते हैं कि inflation का मतलब क्या होता है। सपोज आपके पास 100 रुपये हैं, ठीक है ना, 100 रुपीज़ आपके पास में है और आप 100 रुपये का 5 किलो आलू लाते हैं आज, ठीक है, 5 किलो आलू पटेटो आज लाते हैं, लेकिन कल फिर आपको आलू की ज़रूरत होती है, ठीक है ना, तो फिर आपके पास यही 100 रुपये है, ठीक है ना, लेकिन आप ये 5 किलो आलू नहीं खरीद सकते हैं क्योंकि जो कीमतें हैं उसमें वृद्धि हो गई है। क्या हो गई है? वृद्धि, कीमत में वृद्धि हो गई है। अब आपको 5 किलो आलू को खरीदने के लिए 120 रुपये पे करना पड़ रहा है, ठीक है ना। तो ये 20 रुपये क्या हो गया, 20 रुपये आपको जो एक्स्ट्रा लग रहा है, तो हम कह सकते हैं कि ये inflation हुआ, यानी मुद्रा की वृद्धि जो क्रय शक्ति थी वो घट गई, यानी 100 रुपये में जितना हम कल खरीद सक रहे थे आज उतना नहीं खरीद सक रहे हैं, तो उसी को हम लोग inflation कह सकते हैं। अगर हम इसको कस्टमाइज वे में कहें तो जब मुद्रा की क्रय शक्ति घट जाती है उसे ही हम लोग inflation कहते हैं। होप आप लोग समझ में आ रहा होगा। तो inflation भारत के संदर्भ में ज़रूरी भी है। क्यों ज़रूरी है? जैसे कि मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन किया कि ये एक बीमारी के तरह है जिसका होना अनिवार्य है। जैसे कि डायबिटीज़ मैंने एक एग्जाम्पल दिया था आपका, ये मानव शरीर के एक अनिवार्य चीज़ें हैं, इसका होना अनिवार्य है। इसके होने से क्या होगा कि इसकी ज़रूरत होती है बॉडीज़ को सब काइंड्स ऑफ मिनरल्स और कुछ चीज़ें जानने के लिए, इम्प्रूवमेंट करने के लिए इस चीज़ की ज़रूरत होती है, ठीक है ना। तो RBI में अर्थव्यवस्था में inflation अनिवार्य है। Inflation आप समझिए कि ये क्रय शक्ति को घटा देती है, मूल्य की क्रय शक्ति को घटा देती है, ठीक है। उसके बाद फिर आप थोड़ा सा हम लोग इंटरनेशनली देख लें तो यूनाइटेड स्टेट जो है उन्होंने ये एक पब्लिश किया है जहाँ पर हम इसको ग्लोबली देख रहे हैं, ठीक है ना। इसमें क्या हुआ है कि यूएस है जो, उसका भी inflation हाई हुआ है और उसका inflation होने से भारत को इम्पैक्ट पड़ा है। अब देखो कि इसका कितना reason made. Okay, <clears throat> so where we are, okay, so the next thing is that well inflation deduct the purchasing power. ये सेम है जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि जो मुद्रा होती है उसकी क्रय शक्ति को घटा देती है, उसे ही हम लोग inflation कहते हैं। यहाँ पर इंग्लिश में बताया गया। Okay sir, repo rate Repo rate जो है inflation का मलहम है। क्या है? मलहम है, यानी जो भी बीमारी होती है उसको हम लोग मेडिसिन्स के द्वारा ठीक करते हैं। ठीक उसी प्रकार जो repo rate है ये एक प्रकार का मलहम है जिसके कारण क्या होता है कि जो मुद्रा स्फीति है, जो मुद्रा की क्रय शक्ति घट गई है, उसको मेंटेन करता है। अब वो कैसे करता है वो एक एग्जाम्पल के द्वारा मैं समझाता हूँ आपको, ठीक है। सपोज लाइक कि क्या हुआ है, मार्केट में बहुत सारा पैसा आ गया है, ठीक है, मार्केट में बहुत सारा पैसा आ गया, लॉट्स ऑफ मनी। अब ऑफकोर्स जाहिर बात है कि जिस चीज़ की जो पूर्ति ज़्यादा होगी तो उसका डिमांड क्या हो जाता है, कम हो जाता है, ठीक है। तो यानी कि अगर सप्लाई ज़्यादा होगा, यानी कि जो चीज़ें होंगी उसकी बहुत ज़्यादा आपूर्ति होगी, तो उसका कीमतें क्या हो जाएगा, उसका वैल्यू क्या हो जाएगा, घट जाएगा। उसी तरह यहाँ पर होता है, जब मार्केट में बहुत सारा पैसा बढ़ जाता है, जैसे ये बाज़ार है, ये क्या है, बाज़ार है, और बाज़ार में बहुत सारा पैसा आ गया, ठीक है ना, बहुत सारा पैसा आ गया, तो इस जो पैसे है ना उसकी वैल्यू घट गई, पैसे की वैल्यू घट गई, और जो वस्तु है, जो प्रोडक्ट है, उसका वैल्यू बढ़ गया, ठीक है। इसको आप ऐसे समझो, एकदम बेसिक चीज़ें मैं बता रहा हूँ। जो पैसा है बाज़ार में वो बहुत ज़्यादा आ गया है और जो सामान है वो कम है, क्योंकि जो संसाधन है वो हमेशा से लिमिटेड ही है। तो इसलिए हमको उसी सामान को ख़रीदने के लिए ज़्यादा पैसा पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो क्या करती है rbi, rbi ना इस जो मार्केट में जो ज़्यादा पैसा आ जाता है उसको वो ले करके अपने पास रख लेती है rbi, ठीक है। rbi अपने पास पैसे रख लेती है, इसी को हम लोग कहते हैं repo rate. और ये एक प्रकार का टूल होता है, जैसे कि टूल आप समझ सकते हैं, सपोज कि किसी वस्तु को, जैसे कि हम प्लास जानते हैं, ठीक है ना, प्लास एक टूल है जो इलेक्ट्रिशियंस के काम में आता है, ठीक है ना, जोड़ने के काम आता है। उसी प्रकार जो समस्या है उसको इस टूल्स के माध्यम से हम लोग ठीक कर पाते हैं, इसे ही हम लोग repo rate कहते हैं। सो I hope आप लोग को तीनों चीज़ क्लियर हो गया होगा। First is RBI, and you know the RBI एक संवैधानिक बॉडी है जिसे 1935 एक्ट के अनुसार पारित किया गया था। inflation एक समस्या है, समस्या क्या है, बाजार की समस्या है, और उसी को समाधान करने के लिए हम लोग repo rate का यूज़ करते हैं। repo rate में बेसिकली क्या होता है, तो rbi जो बहुत सारे पैसे हो जाते हैं उसको बॉन्ड के माध्यम से, सिक्योरिटी के माध्यम से अपने पास जमा कर लेती है, और क्या करती है, उसके बदले में उसे कुछ सिक्योरिटीज़ दे देती है, ठीक है ना। तो उससे मार्केट में पैसे की कमी हो जाती है, जिससे जो वस्तु का डिमांड होता है वो अपने आप कम हो जाता है और दोनों एक समान हो जाता है, यानी स्टेबल हो जाता है। इसे ही हम लोग repo rate कहते हैं। क्या I hope आप लोग को ये समझ में आएगा। फिर से एक चीज़ जो मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ, my online classes, My online classes is just about the history classes. The complete history is not like the ancient, the particular ancient, the modern is not, is the total history which from the started from the ancient is not ancient, is like pre-proto and history is like prehistory. We start the prehistory and start with the Stone Age. So hope so you like this video, and if you like then do share and subscribe. Thank you so much for watching. And if you want to on Sunday, if you want to take a class, join a online webinar which is just 11 rupees, okay? You know why मैं इसको क्यों ले रहा हूँ सच में, क्योंकि देखो यार, अगर आपका संसाधन नहीं लगा हुआ होगा ना तो आप उस चीज़ का उपयोग की वैल्यू नहीं समझ पाएंगे, ठीक है। तो इसलिए मैंने जस्ट 11 रुपीज़ एंड ये मेरा मेल आईडी है, this one is my mail ID shahbaznadeem1@gmail.com। इस पर आप मुझे मेल कर सकते हैं और इसी के कारण आप लोग मेल करने भी सीख जाएंगे। तो इसमें आप मेल करेंगे just I am interested and your number, ठीक है। उसमें आप लोग को लिखना है I am interested और अपना नंबर आपको लिख करके सेंड कर देना है, ठीक है। मैं आपके नंबर पे अपने व्हाट्सएप से एक मैसेज करूंगा and then you will talk, we will talk there, okay. So hope you like this video. Thank you so much for watching this video. God bless you all.